2024 लोकसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में बीजेपी एक्शन मोड में नजर आ रही है। Amit Shah काफी सक्रिय है चुनाव को लेकर के। बीते दिनों पशुपति Paras की मुलाकात Amit Shah से होती है, तो वहीं उपेंद्र Kushwaha की मुलाकात भी Amit Shah से होती है। और आज की बात करें तो जीतन राम Manjhi की भी मुलाकात Amit Shah से हुई है। तो वहीं बिहार के इन तीन नेता से मुलाकात Amit Shah की हो गई है। जो चौथे नेता बच रहे हैं वो चिराग पासवान। तो आखिर की ये सवाल ये भी उठता है कि चिराग पासवान की मुलाकात Amit Shah से कब होती है। हमारे मन में काफ़ी सवाल है जिस पर आज हम बातचीत करेंगे। और सबसे बड़ी बात हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Amit Shah से जो मुलाकात हो रही है लगातार बिहार के नेताओं से, तो क्या बातचीत हो रही है और इसके जो मायने हैं वो क्या निकाले जा सकते हैं। हमारे साथ जुड़ चुके हैं वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा सर। जिस तरीके से आज जीतन राम Manjhi की मुलाकात हुई है Amit Shah से, तो इसके क्या मायने निकाले जा सकते हैं?
देखिए, लोकसभा चुनाव करीब आ रहा है तो मायने क्या, सीट घटक दल हैं, एनडीए के सहयोगी दल हैं, तो जाहिर तौर पर सीट शेयरिंग का जो मसला होता है वो सबसे ज़्यादा क्षेत्रीय दल उस पर कंसंट्रेट करते हैं कि कितनी सीटें मिलेगी और कितनी सीटें मिलेगी तो जो भी सीटें मिलेगी जल्द से जल्द इसका ऐलान हो जाए, क्लियर हो जाए, ताकि वो लोग तैयारी में जुट जाएं, उम्मीदवार तलाशें और फिर तैयारी में लग जाएं। मुझे लगता है कि ये मेन बात होती है जिसको लेकर के आ, सारे नेताओं से Amit Shah मिल रहे हैं या सारे नेता Amit Shah से मिल रहे हैं। 22 सितंबर को पशुपति Paras ने मुलाकात की थी, उसके बाद 27 सितंबर को उपेंद्र Kushwaha दिल्ली जाकर Amit Shah से मिलते हैं और आज जीतन राम Manjhi 29 सितंबर को मिलते हैं। इससे पहले तेरह अप्रैल अठारह तेरह अप्रैल 20 जून और 18 जुलाई को Amit Shah से जीतन राम Manjhi की मुलाकात हो चुकी है। 18 जुलाई को तो बैठक थी, 13 अप्रैल को वो दशरथ Manjhi के लिए ये करने गए थे तो Amit Shah से मुलाकात हुई थी। उसके बाद फिर 18 जुलाई को जब एनडीए की बैठक थी तब हुई थी। उसके बाद से 18 जुलाई के बाद पहली बार है जब Amit Shah से जीतन राम Manjhi की मुलाकात हो रही है। पहले राउंड में ही कई दौर की कई चीज़ों पर बातचीत हुई थी, लेकिन सीट शेयरिंग को लेकर के उस समय आश्वासन दिया गया था कि बाद में इस पर हम लोग मिल बैठ के फैसला ले लेंगे कि कितनी सीटें किसको मिलेगी। वैसे जो बीच में खबरें सामने आई, जो चर्चा शुरू हुई, वो ये है कि जीतन राम Manjhi को एक सीट ही बीजेपी देने जा रही है और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी को तीन सीट, चिराग पासवान को तीन सीट और उपेंद्र Kushwaha को दो सीट। अब उपेंद्र Kushwaha की भी डिमांड है कि 2014 में तीन सीट जहां पर उन्होंने जीत हासिल की थी एनडीए में रहते हुए, वो सीटें उनको मिलनी चाहिए, लेकिन दो सीट क्यों मिल रही है? मुझे लगता है कि उपेंद्र Kushwaha की इस बारे में बातचीत हुई होगी। पशुपति Paras के भी चूँकि पांच सांसद हैं उनको लगा करके, तो वो चाहते हैं कि पांचों सांसद का टिकट तो कंफर्म हो ही, इसके अलावा जो 2019 में लोजपा एकीकृत छः सीट जीती थी, कहते भी आ रहे हैं, वो छः सीट उनको मिले। वैसे ही जीतन राम Manjhi की भी डिमांड है। पिछले दिनों आपने सुना भी होगा कि जीतन राम Manjhi ने जमुई सीट पर भी, जो चिराग पासवान की सीट है, उस पर भी दावा ठोका था। उन्होंने कहा था कि भोला Manjhi जो कि भाजपा के सांसद चुने गए थे पहली बार 1952 में, जब जमुई लोकसभा सीट थी। उसके बाद तो 2009 में परिसीमन हुआ, तब जाकर जमुई लोकसभा सीट आया। तब से तो एनडीए का ही कब्जा है वहाँ पर। पहले जेडीयू के उम्मीदवार जीते थे भूदेव चौधरी, उसके बाद फिर चिराग पासवान दो टर्म से जीतते आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जीतन राम Manjhi जब इस बार मुलाकात करने गए हैं तो उन्होंने Amit Shah से जमुई सीट पर भी दावा ठोका है। चूंकि इससे पहले जो खबर सामने आ रही है उसके मुताबिक गया सीट बीजेपी की तरफ से ऑफर किया गया था कि गया आपका उधर ही आधार है, मगध में ही आधार है, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर का यानी जीतन राम Manjhi की पार्टी का, तो गया सीट उनको ऑफर किया गया था। लेकिन अब उनकी महत्वाकांक्षाएं बढ़ गई हो या फिर उनको लगता हो कि यहाँ पर उन्होंने कहा भी कि मुसहर और सम, समाज का वहाँ पे वोट बैंक ज़्यादा है, इसलिए हमको वो मिलनी चाहिए। और चिराग पासवान भी जमुई छोड़कर हो या फिर हाजीपुर सीट लड़ना चाहते हैं, जमुई छोड़कर लड़ना चाहते हैं, जमुई खुद लड़ना चाहते हैं हाजीपुर, या जमुई में किसी और को लड़ाना चाहते हैं, ये बात की बात है। लेकिन हाजीपुर पर उनकी नज़र है। पशुपति Paras भी हाजीपुर सीट पर दावा ठोक रहे हैं। तो ये सारी उलझन वाली बात भी है, इसको भी पशुपति Paras मिले होंगे तो बातचीत हुई होगी, वहाँ पर क्या आश्वासन मिला है पता नहीं, लेकिन जरूर इन सब मुद्दों पर बातचीत हुई होगी। चूंकि चिराग पासवान और पशुपति Paras लगातार हाजीपुर सीट पर दावा ठोक रहे हैं। अब जब इन तीनों लोगों की बातचीत हो चुकी है तो जो आपका सवाल है कि चिराग पासवान से क्यों नहीं बातचीत हुई है अभी तक और क्या आगे होगी भी या नहीं होगी, तो ये सवाल है। लेकिन मुझे लगता है कि बातचीत जैसे बारी बारी से हो रहा है, पहले पशुपति Paras से मिले, फिर उपेंद्र Kushwaha से, और अब जीतन राम Manjhi से, तो हो सकता है कि अगला नंबर चिराग पासवान का हो। चूँकि चिराग पासवान ही अब बसते हैं एनडीए में, बिहार एनडीए में जो शामिल दल हैं, चार दल, उसमें से एक चिराग पासवान ही बसते हैं, तो अगला नंबर चिराग पासवान का हो सकता है। और अभी भी सिर्फ आश्वासन का ही सिलसिला चल रहा है, अभी भी फाइनल बातचीत नहीं हो रही है, लेकिन एक मुश्त मतलब एक आ, मत बनाने की कोशिश हो रही है, दिमाग में डालने की कोशिश हो रही है कि भाई आप लोगों को इससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। और ये अंदर खाने सब लोगों को बता दिया गया है। पहले राउंड में जितनी बातें बच गई थी वो इस बार की बातचीत में लगभग लगभग क्लियर कर दिया गया है कि किसको कितने।
तो सर लग रहा है आपको कि बात बनेगी या फिर बात बनती हुई नजर आ रही है?
नहीं, देखिए, कोई ऑप्शन बचता नहीं है बाकी लोगों के लिए, चाहे जीतन राम Manjhi हो, पशुपति Paras हो या फिर उपेंद्र Kushwaha.
इंडिया में अलायंस में जाने का कोई विकल्प नहीं बचा इन लोगों के पास। तो जो विकल्प है, जो ऑप्शन है, वो एकमात्र एनडीए ही है। तो वहाँ पर बीजेपी जितना देगी उससे संतोष करना पड़ेगा। इधर उधर जाने से, ताक झाँक करने से इन लोगों को कोई फायदा होने वाला नहीं है और ये लोग जानते हैं। हालांकि कोशिश जरूर रहती है कि बातचीत करके एक दो सीट और बढ़ा ली जाए, या फिर अभी एक सीट नहीं मिली तो विधानसभा चुनाव में वो कंपनसेट कर दिया जाए, वहाँ पे सीटें बढ़ा दी जाए, ये सारी बातचीत होती है। या फिर जीतता है तो केंद्रीय मंत्री सरकार बनती है तो मंत्री पद मिल जाए, राज्य मंत्री का पद मिल जाए, ये तमाम चीज़ें होती है जो कि चिंताएं हैं, दूर करने की कोशिश होती है और यही प्रक्रिया है और इसी के तहत लोग मुलाकात भी करते हैं। Amit Shah भी देख रहे हैं कि इंडिया अलायंस भी एक्शन मोड में है, उस पर भी सीट शेयरिंग की बातें अब फाइनल हो, होने वाली है। अक्टूबर में कम से कम जरूर क्लियर हो जाएगा सीट शेयरिंग का फॉर्मूला। यही वजह है कि लालू यादव नीतीश कुमार से मिल रहे हैं, नीतीश कुमार लालू यादव से मिल रहे हैं, लगातार बातचीत का दौर जारी है। सीताराम येचुरी ने बुधवार, पिछले बुधवार को मुलाकात की थी लालू प्रसाद यादव से। तो ये सब कुछ अंदर खाने दोनों अलाई जो भी हैं, सीट शेयरिंग का ही एक आ, मसला ऐसा होता है जिस पर विवाद खड़ा होता है, जिस पर कई पार्टियां असंतुष्ट हो जाती है। सबसे बड़ा मसला ये है और मुझे लगता है कि Amit Shah को ये बखूबी पता है, इसीलिए उन्होंने इंडिया अलायंस से पहले ही इस पर काम करना शुरू कर दिया है। अपने सहयोगी दलों को मनाना हो, समझाना हो या बताना हो, तीनों चीज़ कर रहे हैं। और सहयोगी दल को भी ये पता चल गया है कि अब कितनी सीटें उनको मिलने जा रही है। वो अब उम्मीदवार तलाश करके क्षेत्र में काम करना भी शुरू कर देंगे। कई सीट ऐसी है जिस पर कोई विवाद नहीं है, जैसे कि गया Manjhi को मिलने वाली है सीट, वहां पर तैयारी शुरू भी कर चुके हैं वो। उसके अलावा काराकाट से उपेंद्र Kushwaha लड़ने वाले हैं, वो शुरू कर चुके हैं। लेकिन पशुपति Paras हाजीपुर के सिटिंग सांसद हैं, उनको मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये है, और उनके बारे में क्या आश्वासन दिया गया Amit Shah की ओर से, ये भी सोचने वाली बात हो रही है। अब जब chirag paswan उनसे मिलने जाएंगे तब क्लियर होगा कि क्या, चूंकि chirag paswan लास्ट टाइम जब मिले थे 18 जुलाई को, तब उन्होंने कहा था मीडिया के सामने में आके कि मेरी तो बातचीत हो चुकी है, मेरी सारी चिंताएं जो थी वो दूर कर ली गई है, इसलिए मैं एनडीए में शामिल हुआ हूँ। लेकिन पशुपति Paras भी कहते आ रहे हैं कि पशुपति हाजीपुर सीट छोड़ने का दुनिया की कोई ताकत नहीं मुझे यहाँ से लड़ने से रोक सकती।
सर, मानेगा कौन? क्या लगता है कि अभी जो मुलाकात हुई होगी पशुपति Paras की, तो क्या लगता है हाजीपुर सीट को लेकर बातचीत हुई होगी या फिर उनको मनाया गया होगा, इस तरीके की बातें?
बातचीत जरूर हुई होगी, लेकिन क्या बातचीत हुई है ये हम नहीं बता पाएंगे, लेकिन बातचीत जरूर हुई होगी और उनको पता चल गया होगा कि क्या होने वाला है। या फिर Amit Shah चूंकि बीजेपी के चाणक्य कहे जाते हैं, बड़े नेता हैं, अच्छे तरीके से चीज़ों को डील करते हैं। तो हो सकता है कि ये अभी चूंकि इस पर डिस्प्यूट है तो अभी कुछ क्लियर, क्लियर नहीं किया उन्होंने, और अंतिम वक्त में ऐसे समय में क्लियर हो जब इन लोगों के पास कोई ऑप्शन ना बचे। तो ये सब स्ट्रेटजी होती है, रणनीति होती है जहाँ पर डिस्प्यूट होता है मसला उसको लेकर। तो अब देखने वाली बात हुई कि चिराग पासवान की अब कब मुलाकात होती है, क्या बातचीत होती है। जब बातचीत होगी उसके बाद तब हाजीपुर या फिर कितनी सीटें दी जा रही है चिराग पासवान को भी, पशुपति Paras को भी। वैसे जो मेरी जानकारी है, सबको जो जिन जिन लोगों से मुलाकात हो चुकी है सबको बता दिया गया है कि आप लोग यहाँ यहाँ से तैयारी कीजिए, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, कोई जीत नहीं है। जहाँ पर डिस्प्यूट है उसके बारे में अगले राउंड में बातचीत होगी।
तो देखिए, सबसे बड़ा जो मसला बना हुआ है वो सीट शेयरिंग को लेकर के बना हुआ है। एक तरफ से आईएनडीआईए गठबंधन को देखा जाए तो उसमें भी सीट शेयरिंग को लेकर के विवाद छिड़ा हुआ कि किसको कितनी सीटें दी जाए, और दूसरी तरफ एनडीए को लेकर के भी जो है सीट शेयरिंग का मसला अड़ा हुआ है। तो देखा जाए तो जिस तरीके से पशुपति Paras मिलते हैं, उपेंद्र Kushwaha मिलते हैं और जीतन राम Manjhi मिलते हैं, तो बच रहे हैं सिर्फ चिराग पासवान। तो ये देखने वाली बात होगी कि चिराग पासवान की Amit Shah से कब तक मुलाकात होती है, और सबसे बड़ी बात यह है कि हाजीपुर सीट पर किसका दावा होता है, पशुपति Paras का या फिर चिराग पासवान का। बाकी आप देख रहे थे IVTV, मैं निशा, धन्यवाद।